दोस्तों अगर आप एक WhatsApp यूज़र हैं तो आपको इस ट्रिक के बारे में ज़रूर से पता होना चाहिए। दोस्तों आज मैं आपको WhatsApp की तीन अल्टीमेट हिडन ट्रिक्स बताने वाला हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको इनके बारे में पता ही होना चाहिए अगर आप एक WhatsApp यूज़र हैं तो। दोस्तों काफ़ी अमेजिंग ट्रिक है। यहाँ पर मैंने आपको जो लोगों में देखा है वीडियो के थंबनेल में, इस पर भी मैं एक गजब की ट्रिक बताने वाला हूँ। बस आपको इस पर टैप कर देना है और कुछ भी नहीं करना है। दोस्तों ट्रिक काफ़ी अच्छी है और बहुत ही ज़्यादा यूजफुल ट्रिक है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक काम जरूर से कर लेना है। सबसे पहले वीडियो को लाइक बटन दिखाई दे रहा है, इस पर जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, इसका कोई भी पैसा नहीं होता है। और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल का सब्सक्राइब बटन अगर इस तरह से रेड कलर का दिखाई दे रहा है तो इसके इस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड में छोटी सी बेल आइकन देखने को मिलेगी आपको, इसको भी क्लिक करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपको इस तरह की वीडियो मैं जब भी अपलोड करूँगा तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जिससे कि आप सबसे पहले देख पाएंगे। सो दोस्तों चलिए, I hope कि आपने ये काम कर लिया होगा और आप, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है अपना नेम एंड सिटी, जैसे कि मुझे पे पता चल सकता है कि आप इस सिटी से बिलोंग करते हैं और आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं। ओके, तो I hope कि आपने ये काम भी कर लिया होगा। चलते हैं ट्रिक की तरफ। ट्रिक काफ़ी शानदार है, सो शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों ट्रिक काफ़ी अच्छी है, तीनों की तीनों ट्रिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि वीडियो अगर आप ज़रा से भी स्किप करते हैं तो आप कोई भी ट्रिक नहीं कर पाएंगे। और ट्रिक तीनों के तीनों बहुत ही अच्छी हैं। कभी कई बार क्या होता है दोस्तों, मान लीजिए अब ट्रिक नंबर वन यहाँ से स्टार्ट होती है। अगर आप किसी अपने फ्रेंड से चैटिंग करते हैं, ठीक है, इस तरह से चैट कर रहे होते हैं मान लीजिए, ठीक है, तो अगर आपका कोई फ्रेंड है, ठीक है, और आप उससे बात करते हैं, तो अगर मुझसे बात कर रहे होते हैं जैसे, तो दोस्तों जैसे मान लीजिए मैं अपने फ्रेंड से किसी से बात कर रहा हूँ, ठीक है, और उसने उसको मैंने चैटिंग किया, ठीक है, और यहाँ पर चैट करने के बाद और आपको आपने मान लीजिए आपने उसको कोई भी फ़ोटो भेज दिया, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपने ये फ़ोटो, सॉरी ये फ़ोटो जैसे माने मैंने मैंने भेज दी इधर से, ओके, तो ये मान लीजिए एक तो अभी तो ये एक टेबल है, ठीक है, मान लीजिए काउंटर टाइप का है, ठीक है, तो अगर इसी तरह की आपने कोई इंपॉर्टेंट पिक्चर्स अपने फ्रेंड को शेयर कर दी, ठीक है, और आपको लगता है यार कि वो लाइफ में आगे आपके साथ मतलब आपको इमोशनली ब्लैकमेल इस तरह से ब्लैकमेल कर सकता है इस फोटो की मदद से, या आपको नीचा दिखाने की कोशिश कर सकता है, तो आपको यहाँ पर एक सेटिंग को ऑन कर देना है। इसके बाद जो होगा मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, उस बंदे की प्रोफाइल में फ़ोटो में क्लिक कर देना है, डीपी में। डीपी में क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक आई बटन देखने को मिलेगा जो कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इस पर आपको टैप कर देना है। इस पर जैसे ही टैप करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको डिस डिसअपियरिंग मैसेज। दोस्तों ये मैसेज के बारे में आपको पता होगा, बट यहाँ पर एक अपडेट आया है जिसके बारे में मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को ध्यान से देखना। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कंटिन्यू, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जस्ट कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करने के बाद थोड़ा सा बैक चले जाना है, ठीक है। अब यहाँ से जैसे ही आप ये सेटिंग को ऑन कर देंगे तो क्या होगा कि जब भी आप, आप किसी इस बंदे को कोई भी मैसेज भेजेंगे, ठीक है, तो जब आप इस, इस बंदे को कोई भी मैसेज भेजेंगे तो क्या होगा कि वो मैसेज ट्वेंटी फोर आवर्स में बंद हो जाएगा, मतलब डिलीट हो जाएगा अपने आप, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा फीचर लगा। चौबीस घंटे में या सात दिन में, ये अभी तो मेरे में सात दिन दिखाई दे रहा है दोस्तों, आप इसको अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे आप इसको अपडेट कर लेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर आवर्स का ऑप्शन आ चुका है, जिसके बारे में मैंने पहले देखा था, बट अभी मैंने इसको अपडेट नहीं किया है कुछ दिन से, तो वो फीचर शो नहीं कर रहा है, ओके। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अब आप इसके बाद उसको कुछ भी भेजिए, यहाँ से गैलरी से आप कुछ भी भेज सकते हैं, कोई सा भी फ़ोटो वगैरह आप उसको कुछ भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप इस तरह से कुछ भी उसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। और वो बंदा देख भी लेगा और आपकी फ़ोटो को सेव नहीं कर पाएगा गैलरी में, कुछ टाइम बाद वो अपने आप वो फ़ोटो डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये पहली ट्रिक थी। इसके बाद सेकेंड ट्रिक आती है। मान लीजिए आप आ, किसी को कुछ मैसेज भेजना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपने हाय हेलो कुछ भी मैसेज लिखकर सेंड करना चाहते हैं, ठीक है। और आपको ऐसा लगता है कि वो बंदा मतलब आपकी चैट को कहीं, आपकी चैट उसके अलावा कोई और तो नहीं देख रहा है, तो आप यहाँ पर एक सेटिंग होती है जिसके बारे में आपको शायद ना पता हो। यहाँ से थोड़ा सा बैक जाना है, आपको उसकी प्रोफाइल में क्लिक करना है एंड यहाँ पर फिर से आपको आई बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया रहता है इनक्रिप्टेड, ओके, इनक्रिप्टेड में क्लिक करना है। अब यहाँ पर इनक्रिप्टेड में क्लिक करने के बाद ये आपको इनेबल कर देना है, ठीक है। इनेबल करने के बाद ये स्क्रीनशॉट लेके आपको उस बंदे को भेज देना है जिसके साथ आप पर्सनल चैट करते हैं, अपनी गर्लफ्रेंड हो या आपका बॉयफ्रेंड हो, और उससे इसी तरह का स्क्रीनशॉट मंगवाना है और आपको बता देते बता देना है कि आपको क्या करना है, मेरी प्रोफाइल में क्लिक करना है एंड एक लॉक का ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको इनक्रिप्टेड में क्लिक कर देना है इस तरह से और वो स्क्रीनशॉट भेजना है। इसके बाद आपको क्या करना है, दोनों को एक दूसरे के नंबर को इनको मैच कराना है। अगर मैच कर रहे हैं तो यानी कि आप लोग सिक्योर हैं और आपकी चैटिंग भी सिक्योर है। वैसे तो दोस्तों आपको बता दें कि WhatsApp हमारा बहुत ही ज़्यादा सिक्योर हो चुका है, इसमें कोई सी भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। और दूसरी जो ट्रिक है अल्टीमेट हिडन ट्रिक्स, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे मान लीजिए आप अपने किसी भी फ्रेंड को कोई फ़ोटो भेजते हैं, ठीक है, तो आप चाहते हैं कि मान लीजिए आप किसी अपनी गर्लफ्रेंड से या आप अपने बॉयफ्रेंड से पर्सनल चैटिंग करते हैं, ठीक है, तो आप चाहते हैं कि आपको जो उस बंदे ने पर्सनल फ़ोटो भेजी है, जैसे मान लीजिए ये जो फ़ोटो है ये उसने मुझे पर्सनल भेजी है, ठीक है, तो मैं चाहता हूँ कि यार ये गैलरी में ना शो ना दिखाई दे। क्यों? क्योंकि भाई अगर गैलरी में शो होगी तो मेरा फ़ोन घर का फैमिली का जो भी बंदा लेगा तो उसको भी दिखेगी। तो अगर आप ऐसा चाहते हैं कि ये गैलरी में ना शो हो तो इसके लिए आपको एक छोटी सी सेटिंग करनी है, वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ओके, यहाँ से बैक जाने के बाद आपको उसकी प्रोफाइल में क्लिक करना है एंड यहाँ पर फिर से आपको एक आई बटन ये दिखाई देगा, इस पर आपको फिर से क्लिक कर देना है। जब आप इस पर फिर से क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको मीडिया विजिबिलिटी। शायद आपको इसके बारे में पहले पता हो, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर नो का, तो आपको यहाँ से नो पर क्लिक कर देना है दोस्तों। यहाँ पर नो पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है। अब ऐसा करने के बाद अब आपको वो बंदा जैसे भी कोई मैसेज भेजेगा, कोई भी पिक आएगी उधर से, तो ये पिक गैलरी में नहीं जाएगी दोस्तों। गैलरी में क्यों नहीं जाएगी? ये एक सीक्रेट सेटिंग में चली जाएगी। वो उसको कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको अगर आपको वो फोटो गैलरी में शो करनी है, देखनी है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से ऐसे जाना है। अब यहाँ से आपको फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है दोस्तों। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एंड्रॉयड का, यहाँ पर सर्च कर देना है। नहीं देखने को मिलेगा तो आपको सर्च कर देना है एंड्रॉयड करके, एंड्रॉयड। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको दो एंड्रॉयड ऑप्शन देखने को मिलेंगे, तो आपको फर्स्ट में इस बार क्लिक करना है। फर्स्ट में क्लिक करने के बाद आपको मीडिया पर क्लिक करना है। मीडिया पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों मैं बता देता हूँ, ये WhatsApp कॉम डॉट कॉम करके, सॉरी कॉम डॉट WhatsApp करके, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको फिर से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा WhatsApp का। आपको सिंपली से कुछ नहीं करना, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जस्ट नीचे मीडिया का, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा WhatsApp इमेज करके। दोस्तों स्टेप थोड़े से लॉन्ग है इसलिए कह रहा था मैं, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अब यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है WhatsApp इमेज पर। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर एक ऑप्शन रहता है प्राइवेट करके। दोस्तों ये सेटिंग पर क्लिक करने के बाद जो भी फोटो रहेगा सारा कुछ यहाँ पर आपको मेंशन कर दिया रहेगा, ठीक है। वो सारी फ़ोटो यहाँ पर शो होंगी, आप उनको आप डिलीट कर सकते हैं, सेव रख सकते हैं, कहीं भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो सारी फ़ोटो आ जाया करेंगी, जिससे कि सिर्फ और सिर्फ आप देख सकते हैं और आपके घर में फैमिली में कोई भी बंदा देख नहीं सकता है। तो मुझे ये दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्रिक लगी, सेटिंग लगी, इसलिए मैंने आपको शेयर किया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये भी ट्रिक आपको काफ़ी पसंद आएगी, बट मुझे सबसे ज़्यादा ट्रिक यही पसंद आई और एक ये ट्रिक पसंद आई जिससे मैं किसी भी बंदे को कुछ टाइम में मेरी चैट या वीडियो वगैरह सारी कुछ डिलीट हो जाएंगी अपने आप, जिससे कि मुझे वो ब्लैकमेल नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ये ट्रिक मुझे काफ़ी कमाल की लगी दोस्तों, आपको कितनी अच्छी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाद बाकी मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।